ये रावरी देवी जी बिहार की पुर्व मुखबंतरी हैं शंबैधानिक पद पर रही हैं और उनके द्वारा इस प्रकार का ब्यान दिया जाना कि तेल में पानी मिलाने का काम बनिया समाज बैस समाज करता है ये काफी घोर अपत्ति जनक है और इसकी इनके बिरुद में कि पुरे बिहार में कल संधया सभी जिला मुख्यालियों पर रावरी देवी का पुतला दान किया जाएगा कि ये बनिया का काम है तो जिसके बाद काफी गुस्से में दिख रहे हैं बीजेपी के तमाम लोग और बनिया जो समाज के लोग हैं वो काफी गुस्से में दिख रहे हैं इसी पर बात कर निकले हमा साथ हैं बीजेपी के भी धायक है पवंज इस वाल जो वैस समाज से आते हैं और उनके द्वारा इस प्रकार का ब्यान दिया जाना कि तेल में पानी मिलाने का काम बनिया समाज बैस समाज करता है ये काफी घोर आपती जनक है और इसकी जितनी निंदा की जाये कम है बैस समाज को अपमानित करने वाला इस ब्यान के को वापस लेने के लिए और माफी म प्लंबर पटना में हम लोगों ने राबरी देवी जी का पुतला दहन का कार्जकरम रखा है और अखिल भारतिये बैस महा समेलन के हम परदेश के अध्यक्ष है और हम लोगों निर्णे किया है कि पुड़े बिहार में कल संधिया सभी जिला मुख्यालियों पर राबरी देव करते हैं बेहतर संबंद बनाते हैं तो हम भोट बनाने का भी हाल जानते हैं और विगारने का भी हाल जानते हैं अगर ये माफी नहीं मांगी तो आने वाले बिधान सभा और लोक सभा चुनाओं में बैस समाज के लोग राबरी देवी जी को और इनके दल को इनका वजूद अपने वजूद का हैसास हम लोग इनको करा देंगे यानि कि उनको माफी माँगना पड़ेगा पड़ेगा ही पड़ेगा नहीं करेंगे तो बैस समाज के लोग सरक प्याएंगे और इनको हम लोग अपने वजूद का हैसास करा देंगे किसी भी समाज के विरूद इस परकार का ब्यान देना मिलावटी कह देना ये घोड निंदा जनक चीज़ है और जिस तरह से कहें तो अमिसा ने कहा था आप लोग की 40 सीट पर तयारी उन लोग करें तो करने दे लेकिन आप लोग 243 सीटों पर तयारी करें जिस तरह से बिरान स कि ललन सिंग जी तिल मिला गया है इनका अपने ही दल में वजूद समाप्त हो गया है राश्ट्री अध्यक्ष है और जयदिव के परदेश करयाले में जो बैनर लगता है उस बैनर में फोटो से ललन सिंग गाइब हो जाते हैं और इनको फोन करके बैनर हटवाना परता है जिस राश्ट्री अध्यक्ष का अपने ही राज्ज के परदेश करयाले में फोटो गयव हो जाता है वो बैकती अमीत साहजी की बात कर रहा है अमीत साहजी कोई भविस्वक्ता नहीं है वो सफल राजनितिक्ग्य है और जो खाकाओ खिशते हैं उसमें अधिकांस में सफल होते रहें कर्शकरताओं के बल पर सफल होते हैं इसलिए और जहां 243 और 40 लोग सभा का मामला है यह विपक्ष वाले जो हैं जब लोग सभा का चुनाव आता है तब यह लोग सभा की त्यारी सुरू करते हैं 40 का जब इधान सभा आएगा तो 240 की त्यारी करेंगे हम लोग जो हैं भाजपा के कर्शकरता और भाजपा के नेता हम लोग 365 दिन हम लोग लोग के बीच में जनता के बीच में जनता की समस्याओं को सुल्जाने में आपदा में बीपदा में काम करते हैं इसलिए मेरे लिए कोई चुनाओं का समय माने नहीं रखता है 40 और 243 सब का त्या इन लोग घबढया हुए हैं घबढया हुए कौन है आप समझ सकते हैं भाई नेता काकी काम ही है कि जब कोई ब्यान दे तो आप उस में से निकाली है कि उसके दौ़रा कहाけれ हुआ Accis कितना सही है कितना गलत है हो सकता है कि आप ही कोई ऐसा सुझाओ हम को दे, जिसको हम मान ले तो हमारी उनती हो जा जाय, देश की उनती हो जाय ध्यान इसलिए नहीं देते हैं कि घबरा जाते हैं अमीर्च जी के आने से ही लोग बेचैन हो जाते हैं कि अमीर्च आ रहा हैं अब का पदा क्या होगा भीड देखके और बेचैन होगiciary पंजोगे हुए हैं इसलिए बिहार पर इनका ध्यान ही नहीं है बिहार से भटक चुके हैं हम लोग आगरा करेंगे नितिशी से कि जब तक बिहार की जंता ने आपको जिमुआरी दिया है और जब तक राजद आपको लेके चल रहा है अलगकल हो जाए तो क्या होगा भगवा महिलाओं को बेट पर जाके कुटा बैठा हुआ रह रहा है अस्पतालों में सिक्षा बेवस्ता का क्या हाल है चंसेखर जी और केके पाठा का क्या हाल है आप इसको सुल जाइए ना कहां इधर उधर आप बियान के फेरा में पुड़े हुए है ये थे हमाज साथ बिजे प पर करना है कि जब तक अगर माफी नहीं मांगेंगे तो आने वाले चुनाव में आपको सबक सिखा दिया जाएगा इस्तमान फ़रुक बने रहे हैं नीश पोनेशन के साथ नमस्कार